हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रवीण कुमार, मैं आप लोगों को स्टडी Syllabus में स्वागत करता हूँ। देखिए मेरे प्यारे लाल, आप लोगों के लिए मैं लाया हूँ ये जो टेंथ क्लास, ट्वेल्थ क्लास और ऑल competitive exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हर एक एग्जाम में इससे जो है दो या चार क्वेश्चन देख लिया जाता है हर एक एग्जाम में। तो चलिए फटाफट स्टार्ट कर देते हैं मेरे प्यारे लाल। तो चलिए देखिए, ओ एच जो है क्रियाशील मूलक कौन है, तो अल्कोहल है, ठीक है। और कीटोन का हो जाता है, आप लोगों को ऐसे करके दिया हुआ रहेगा, सो भी कीटोन का होगा, या आप लोगों को इस तरह से दे दिया जाएगा, ध्यान दीजिएगा किस तरह से, इस तरह से सी रहेगा और इस तरह से रहेगा, ये भी कीटोन है, ठीक है। यानी कि कार्बन से दो बॉन्ड निकला हुआ रहेगा और सी डबल ओ रहेगा, वो कीटोन हो जाता है। मैं एक बार बता देता हूँ, उसके बाद मैं दोबारा इसका रिवीजन नहीं करूँगा। ये एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड का होता है बॉन्ड सी एच ओ, ठीक है, या इस प्रकार से भी आप लोगों को दे दिया जाएगा, ठीक है। देखिए सी एच ओ, चो, चो मतलब एल्डिहाइड। उसके बाद आप लोगों को दे दिया है एल्कोहल, एल्कोहल का तो मैं यहाँ पर दे ही दिया है अल्कोहल का, उसका दिन में से कोई नहीं दिया हुआ है तो इसमें अल्कोहल का है, ठीक है। दो नंबर में क्या कह रहा है कि हाइड्रोकार्बन कौन है, यानी कि हाइड्रोकार्बन यानी कि हाइड्रोजन और कार्बन, तो ये है सी सिक्स एच बारह, ये एथी, ये जो है एल्कीन समूह का है, ठीक है। एल्कीन का सूत्र था C N H two N, ठीक है, ध्यान रखिएगा एल्कीन का। तो यहाँ सिक्स रखिएगा तो यहाँ छः दूना बारह हो जाएगा, ठीक है, ये एल्कीन का सूत्र पर बैठ गया है। चलिए आगे की ओर बढ़ जाते हैं, तो उसका हेक्सीन हो जाएगा नाम। अब आगे की ओर है, सबसे कठोर तत्व कौन है, तो तत्व पूछ दिया है, ठीक है, सबसे कठोर तत्व कौन है, तो मेरे भाई सबसे कठोर तत्व जो है आप लोग को इसमें हीरा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर कठोर तत्व ना पूछ करके इसको पूछना था पदार्थ, ठीक है। आगे की ओर बढ़ते हैं, बॉन्ड सी एच ओ मतलब चो क्या है, तो एल्डिहाइड है, ठीक है। अल्कोहल कीटोन के बारे में ऊपर बता दिया हूँ। एथेन का आणविक सूत्र दे दिया है सी टू एच सिक्स, यानी कि एल्केन का सामान्य सूत्र होता है C N H two N plus two. ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर कार्बन दो रखिएगा तो यहाँ ध्यान रखिए कि यहाँ पर एन का मान दो दे दिया है, तो दो दूना चार और दो छः, छः यानी कि एथेन, एथेन एल्केन का सूत्र पर है। और इसका देखिए यहाँ पर दो कार्बन है, छः हाइड्रोजन है। देखिए यहाँ पर छः जो एक दो तीन चार पाँच छः, छः है ना, ये पूरा तीन तीन छः एक बीच में है, तो ये जो है आप लोग को सात सहसंयोजक का बंध बनाएगा, ठीक है, सात। आगे की ओर बढ़ जाते हैं, क्या दे दिया है, नाइट्रोजन अणु में नाइट्रोजन परमाणुओं के बीच कितने सहसंयोजक का बंध होते हैं, तीन, क्योंकि नाइट्रोजन अणु एन टू होता है, ये ट्रिपल बॉन्ड से जुड़े होते हैं, ठीक है। इसका मैं ट्रिक बता देता हूँ, याद रखिएगा, एच ओ एन सी यानी कि हाइड्रोजन का सहसंयोजक का बंध एक होता है, ऑक्सीजन का दो, नाइट्रोजन का तीन, कार्बन का चार। कभी भी कितना भी घुमा करके पूछे तो हाइड्रोजन का एक, ऑक्सीजन का दो, नाइट्रोजन का तीन और कार्बन का चार। होंक याद रखिएगा, एक दो तीन चार। आगे की ओर बढ़ जाते हैं, थोड़ा सा तेजी में खींचना है मेरे भाई, क्योंकि आप लोग छोटा वीडियो ज़्यादा देखना पसंद करते हैं, बड़ा वीडियो कम।
अब कह दिया है कि बेंजीन का अनुसूत्र कौन है, तो बेंजीन का अनुसूत्र जो है दोस्तों सी सिक्स एच सिक्स होता है। अब ये है एथीन का सूत्र और ये एथाइन का सूत्र और ये मीथेन का सूत्र, ठीक है। <clears throat> मैं पूरा का पूरा क्लियर कराऊंगा मीथेन का। मीथेन जो है बायोगैस, गोबर गैस में या सीएनजी गैस में उपयोग होता है मीथेन गैस, ठीक है। Bond C double O H क्रियाशील मूलक है, तो आप लोग को मैं बता देता हूँ अम्ल है, कार्बोक्सिलिक अम्ल का है, ठीक है। यहाँ पर अम्ल दे दिया है लेकिन कार्बोक्सिलिक अम्ल। ये ईथर है, ईथर का होता है इस तरह से होता है, ठीक है, ईथर का और दोनों तरफ से खाली खाली। उसका एल्डिहाइड का मैं बता चुका हूँ, कीटोन का मैं बता देता हूँ, कीटोन का होता है सीओ, इस तरह से रहेगा या इस तरह से रहेगा, ये भी मैं बता चुका हूँ, ठीक है। आगे की ओर बढ़ता हूँ। कह रहा है नौ नंबर में कह रहा है कौन सा युग्म समावयव है, मतलब समावयव कौन कौन सा युग्म बनाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा इथाइल अल्कोहल, ध्यान में रखिएगा इथाइल अल्कोहल और मेथॉक्सी मीथेन या dimethyl ketone, sorry ether, dimethyl ether. क्यों? क्योंकि इसमें देखिए कार्बन हो गया एक, दो है कार्बन तो दो, अब हाइड्रोजन देखिए पाँच एक छः, छः हो गया। इसका भी मैं निकाल देता हूँ, देखिए ध्यान से, ये तो इसका निकाल दिया हूँ, कार्बन एक और एक और एक दो, हाइड्रोजन तीन और तीन छः, ठीक है। इसमें भी ओ देखिए एक ही है तो एक है, इसमें भी ओ एक ही है, यानी कि यही बनाएगा, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। समान संख्या में पूर गया तो हो गया। चलिए आगे की ओर बढ़ जाते हैं। दे दिया है इथेनॉल का क्रियाशील मूलक है इथेनॉल, ठीक है, एथेनॉल, एथेनॉल यानी कि एल्कोहल, एल्कोहल के OH होता है। ये एल्डिहाइड का है, ये कार्बोक्सिलिक अम्ल का है और ये कीटोन का है, ठीक है। आगे की ओर है निम्नलिखित में कौन सा संयोजय सहसंयोजी यौगिक है, तो सहसंयोजी यौगिक है तो ये तो एकदम सिंपल सी बात है मेरे भाई। क्यों? क्योंकि ये जो है सभी कार्बनिक यौगिक जो है सहसंयोजक यौगिक बनाते हैं, यानी कि मीथेन हो गया, बायोगैस, गोबर गैस और L C N G gas में इसका उपयोग होता है। निम्नलिखित में किस हाइड्रोकार्बन में त्रियाबंध पाए जाते हैं, तो ये एल्केन है तो इसमें नहीं पाया जाता है, ये भी एल्केन है तो इसमें भी नहीं पाया जाता है। फिर देखिए ये जो है एल्केन है इसमें भी नहीं पाया जाता, जबकि ये एल्काइन है, एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है, इसका नाम होता है प्रोपाइन, ठीक है, प्रोपाइन। ये एल्केन है कैसे, तो ध्यान दीजिए यहाँ पर मैं बताता हूँ उस बात पर कैसे पकड़िए, C N S two N plus two, ये जो होता है सिंगल बॉन्ड पर होता है, तो इसको ये हो गया एल्केन संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है। तो यदि यहाँ पर कार्बन एक है, एक ही गुना कार्बन है तो एक रखिएगा तो दो गुने एक प्लस दो, यानी कि याद रखिए सी एक ही है तो एक छुपा हुआ रहता है, दो दो एक कम दो और दो चार, यानी कि सी एच फोर, यानी कि एल्केन के सूत्र पर है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर, यहाँ पर कितना दे दिया है, सी टू है तो यहाँ पर टू रखिए, तो टू इंटू टू और प्लस टू एल्केन के सूत्र पर बैठा हुआ है, दो दूना चार और दो छः आ ना गया, दो और दो दूना चार और दो छः। उसी तरह से यहाँ तीन रखिएगा तो यहाँ तीन से गुना कीजिएगा तो तीन गुना छः दो आठ, तो यहाँ प्रोपेन हो गया ये। तो ये मीथेन, इथेन, ये प्रोपेन, जबकि ये प्रोपाइन है, ठीक है, ऐसे ही पकड़ा जाएगा। कैसे कहिएगा तो C N S two N minus two, ठीक है। ये एल्काइन का सूत्र है, यही एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होता है इस तरह से दो कार्बन परमाणुओं के बीच। देखिए यहाँ पर तीन रखेंगे, फिर दो गुने तीन रखेंगे, एन के मान माइनस टू करेंगे तो थ्री, तीन दूना छः और दो घटा दीजिए तो चार आ जाएगा, ठीक है। ये प्रोपाइन का, यही में ट्रिपल बॉन्ड होता है। चलिए मैं पूरा क्लू के साथ बताता हूँ। कार्बो, कार्बोनिल ग्रुप का प्रतिकारक कौन है? तो कार्बोनिल, तो कार्बोनिल ग्रुप का प्रतिकारक कौन है? तो दोस्तों कीटोन को ही कार्बोनिल ग्रुप कहा जाता है, ठीक है। ये एल्डिहाइड है, ये कार्बोक्सिलिक है, ये ईथर है, ठीक है। जबकि ये कार्बोनिल ग्रुप कहिए या, या कीटोन ग्रुप कहिए। चलिए आगे की ओर बढ़ जाते हैं। चौदह नंबर में ऑक्सीजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध होते हैं? तो दो। हाँ याद कराए थे एच ओ एन सी, ठीक है। एक दो तीन चार, कितना भी घुमा करके पूछे समझ गए ना, यही चारों याद रखना है। एल्केन का सामान्य सूत्र में क्या बताया, C N S two N plus two, और ये हो गया एल्कीन का, और ये हो गया, ये किसी का भी नहीं है, ये गलत सूत्र है, और ये हो गया एल्काइल का, ठीक है। और, और एल्काइन का होता है C N S two N minus two होता है एल्काइन का, ठीक है। ये दोनों असंतृप्त है, जबकि ये दोनों संतृप्त है, ये दोनों, ये दोनों संतृप्त है, ठीक है। और ये एल्कीन और एल्काइन असंतृप्त होता है। चलिए आगे की ओर बढ़ जाते हैं। सोलह नंबर में कह रहा है वैसे कार्बनिक यौगिक जो कार्बन एवं हाइड्रोजन से मिलकर के बनता है उसको हाइड्रोकार्बन कहते हैं, ठीक है। आगे की ओर बढ़ जाते हैं। सत्रह नंबर में कह रहा है जैव गैस के मुख्य अवयव कौन है? जैव मतलब जिंदा, जिंदा गैस के मुख्य अवयव कौन है? तो मैं आप लोगों को बताया था कि गोबर गैस, मीथेन गैस, ठीक है। आगे की ओर खुली श्रृंखला वाले संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। तो खुली श्रृंखला वाले संतृप्त हाइड्रोकार्बन है जो दोस्तों पैराफिन कहलाते हैं, पैराफिन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? पैराफिन कहलाते हैं। यानी कि समझ रहे हैं एल्केन समूह, एल्केन समूह को हम लोग पैराफिन समूह कहते हैं, जबकि ये, ये दे दिया है एल्काइन है असंतृप्त, एल्कीन है असंतृप्त, एल्काइल भी है संतृप्त, लेकिन पैराफिन मतलब एल्केन होता है, ठीक है। एल्केन जो है खुली श्रृंखला वाले संतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं। उन्नीस में एथेनॉल के ऑक्सीकरण से क्या प्राप्त होता है? तो एथेनॉल यानी कि अल्कोहल समूह है, तो एथेनॉल के ऑक्सीकरण से मेरे भाई आप लोगों को हो जाता है प्राप्त एथेनॉइक अम्ल, ठीक है। यानी कि एथेनॉल का सूत्र था C two H five O H, इसको जब ऑक्सीकरण कराइएगा ओ टू से अभिक्रिया, ठीक है, तो ये बन जाएगा आप लोगों को C H three C double O H, यानी कि कार्बो एसिटिक एसिड, यानी कि आप लोग को वही हो गया एथेनोइक अम्ल या एसिटिक एसिड दोनों का सूत्र एक ही होता है। प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है? तो प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव मैं तुरंत ही जस्ट ही में बताया था कि जो जिंदा गैस होता है वही प्राकृतिक गैस यानी कि मीथेन हो गया। अब आगे नॉर्मल ब्यूटेन एवं आइसोब्यूटेन निम्न में से क्या है? तो एक एक क्या हो जाता है? एक समावयवी है। क्या है? एक समावयवी है। ठीक है, आगे की ओर बढ़ जाते हैं। बाईस नंबर में किस गुणधर्म के कारण कार्बन के यौगिकों की अत्यधिक संख्या होती है? कार्बन के गुणों के अत्यधिक यौगिकों के अत्यधिक संख्या होती है किस गुणधर्म के कारण? तो दोस्तों आप लोग को इसका आंसर हो जाए श्रृंखलन गुण के कारण, क्योंकि एल्केन जो है श्रृंखलन गुण होता है सबसे लंबी। अब कह रहे तेईस में लंबे श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल के सोडियम लवण जिसमें जिसमें याद रखिए जिसमें सफाई के गुणधर्म पाए जाते हैं क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों अपमार्जक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अपमार्जक कहलाते हैं, क्योंकि अपमार्जक जो होता है सर्फ होता है, सर्फ से ही हम लोग धुलाई करते हैं। किसी एथेनोइक अम्ल, एथेनोइक अम्ल यानी कि एसिटिक एसिड, इसका सूत्र देखिए यही होता है एसिटिक एसिड, समझ रहे जो सिरका में पाया जाता है। तो इथेनोइक अम्ल का तनु विलयन क्या कहलाता है? तो एथेनोइक अम्ल का तनु विलयन जो है दोस्तों सिरका कहलाता है। ठीक है, सिरका में पाया जाता है। अब लास्ट नंबर 25 नंबर क्वेश्चन है मेरे भाई, यदि आप लोग नए नए हैं तो इस चैनल से जुड़ जाए, और मैं आप लोगों के लिए इतना प्रयास करता हूं तो आप लोग पूरा देखते होंगे तो आप लोगों को इससे बहुत ही लाभदायक होगा, बहुत ही फायदा होगा। और आप लोग जितना हो सके उतना शेयर करें, और अच्छा लगे तो एक लाइक तो बनता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन दे दनादन थोड़ा रमपम कर देते हैं। खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही हो तो इसका मतलब है, इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब जो होता है दोस्तों ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है, धुआं धुआं निकलता है, क्या मतलब कहते होता है फूकना पड़ता है। अरे हम लोग ये काम घर में भी करते हैं, जैसे हम लोग चैला से खाना पकाते हैं तो वो ज़्यादा धुआं देने लगता है, जिसके कारण उसका तली जो है नीचे का तलवा, तसला का या कढ़ाई का कोई भी चीज़ का, वो काला पड़ जाता है, जिसके कारण माटी का लेप लगा करके हम लोग खाना पकाते हैं। चलिए आप लोगों को अच्छा लगा हो तो जितना हो सके उतना शेयर करें दोस्तों, एक लाइक तो जरूर बनता है। चलिए दोस्तों इतना ही पर बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद जय भारत।